नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं <clears throat> लघु और गुरु वर्णों को, लघु और गुरु को। तो लघु किसे कहते हैं और गुरु किसे कहते हैं? तो लघु लघु को ह्रस्व भी कहते हैं, गुरु को दीर्घ भी कहते हैं, दीर्घ, ठीक है। तो लघु का मतलब देखिए, यहाँ लघु लिखे हैं। लघु का मतलब जिसमें एक मात्रा का समय लगता है बोलने में, जिस वर्ण को बोलने में एक मात्रा का समय लगता है यानी कम समय लगता है, उसको कहते हैं लघु वर्ण। और जिस वर्णों को बोलने में दो मात्रा का समय लगता है उसको गुरु वर्ण कहते हैं या दीर्घ वर्ण भी कहते हैं। इसको बोलने में दो मात्रा का समय लगता है यानी अधिक समय लगता है, इसका डबल, लघु का डबल लगता है गुरु को, गुरु वर्ण को बोलने में। तो देखते हैं कौन कौन से लघु होते हैं और कौन कौन से गुरु होते हैं, पहचान जाएंगे आप। कहीं भर कहीं पर अगर देखेंगे इसको, जैसे मात्राओं की गणना अगर कर रहे हैं तो इसको देखने के बाद आप पहचान जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। अ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये हैं लघु वर्ण, ठीक है। लघु वर्ण यानी एक मात्रा इसमें गिना जाता है। इसी यही अगर मात्रा है व्यंजन वर्णों में तब पर भी एक ही गिना जाएगा। जैसे क हो गया, छोटी की, छोटा कु और री की मात्रा क्री, ठीक है। ये सभी मात्राएं हैं। जैसे ऊपर देखें ना तो अ की मात्रा इसमें क में है, छोटी ई, छोटी की, छोटा उ, छोटा कु, री और क्री, ये सभी मात्राएं अगर आती हैं तब पर भी एक ही मात्रा गिनेंगे, एक ही गिनेंगे, ठीक है। एक वर्ण गिनेंगे, एक मात्रा गिनते हैं, ठीक है। तो और एक मात्रा किस में गिनते हैं, जैसे अ के ऊपर जो चंद्र बिंदु लगता है इसको भी एक मात्रा गिनते हैं, चंद्र बिंदु। और ए जो है, ये जैसे डॉक्टर लिखा जाता है तो इसमें भी एक ही गिना जाता है, इसमें भी यहाँ आ नहीं है, अ लिख करके ऐसे रहना चाहिए रहेगा। देखिए यहाँ ये आ नहीं है, आ तो दो हो जाएगा। जैसे अ लिखकर ऐसे है तब एक ही गिना जाएगा, ठीक है, एक गिना जाएगा इसको भी।
ये आगत स्वर है, कहने का मतलब आया है, अंग्रेजी से हिंदी में आया है, तो इसको भी एक ही गिना जाएगा, इसको एक ही गिना जाएगा, लेकिन आ की मात्रा नहीं, अ की मात्रा रहनी चाहिए। आ अगर है तो दो ही, दो गिन, गिना जाएगा, ठीक है। और अ के ऊपर जो ये चंद्र बिंदु जो लगता है इसको भी एक ही गिना जाता है, लेकिन चंद्र बिंदु के स्थान पर अगर अनुस्वार आ गया सिर्फ, तब इसको डबल गिनेंगे। देखिए जैसे देखिए जैसे अब दो मात्रा देख लेते हैं, एक मात्रा ये सब हम देख लिए, अब दो मात्रा देखते हैं कौन कौन से दो मात्रा होते हैं। तो दो मात्रा होते हैं बड़ी मात्राएं, सभी बड़ी मात्राएं दो मात्रा गिनते हैं। जैसे आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सभी दो मात्रा गिने जाते हैं। या तो यही मात्राएं व्यंजन में अगर है तब पर भी वही गिनेंगे। जैसे आ के स्थान पर अगर का है तब पर भी दो, बड़ी की है तब पर भी दो, बड़ा कु है, बड़ा बड़ा कु है या तो के है, क है, को, कौ, ये सभी अगर आते हैं तब पर भी दो मात्रा गिनते हैं। यानी चाहे स्वर हो चाहे इन स्वरों की मात्राएं हों, दो मात्रा गिनेंगे। अयोगवाह में जैसे अंग आता है, अ आता है, इनको भी दो गिना जाएगा। या व्यंजन कोई हो जैसे कंग हो गया, कह हो गया, ये भी दो गिने जाएंगे, ठीक है। और क्या गिना जाएगा दो, संयुक्ताक्षर के पहले वाला वर्ण। संयुक्ताक्षर होता है जैसे संयुक्त अक्षर जो होता है, जैसे सत्य में आधा त है बीच में, तो आधा जो बीच में आता है तो अपने पहले वाले वर्ण में एक जुड़ जाता है, तो स में एक जुड़ जाएगा, तो स को एक नहीं दो गिने गिनेंगे यहाँ पे, ठीक है। जैसे हाँ तो हो गया है, ठीक है। सत्य में जैसे स, देखिए जैसे सत्य है ना, तो बीच में आधा आ रहा है तो संयुक्त अक्षर इसी को कहते हैं। संयुक्त आधा त और यह संयुक्त है, मिला है, तो संयुक्ताक्षर आता है तो एक अपने पहले वाले में जुड़ जाता है, यानी स में एक जुड़ जाएगा, तो स तो एक ही था लेकिन दो गिना जाएगा, ठीक है। संयुक्ताक्षर आने पर पहले वाला वर्ण दो हो जाता है, तो ये हो गया। और हलंत के पहले वाला वर्ण भी दो हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे सुंदरम, तो यहाँ र जो है एक मात्रा है लेकिन दो गिना जाएगा, क्योंकि हलंत के पहले वाले वर्ण को भी दो गिनते हैं। तो ये, ये था हमारा लघु और गुरु, यानी ह्रस्व और दीर्घ। चाहे लघु और गुरु कहो चाहे ह्रस्व और दीर्घ कहो, दोनों का मतलब एक ही है। ह्रस्व का मतलब एक मात्रा, दीर्घ का मतलब दो मात्रा, यानी इसको लघु कहेंगे और इसको गुरु कहेंगे। तो हो गया, यही था हमारा ये संपूर्ण ध्वनियों के बारे में हम लोग देख लिए एक छोटे से वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको, इस वीडियो को शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।